इकाई आट मा कह एक कहानी काव्य विद्यार्थी मित्रों, अब तक आपने कई कविताइं सुनी होगी और गान भी किया होगा आज जो कविता सुनने वाले हो, वह समवाद शैली पर रचित है जिसने मा और बेटे का समवाद है तो आईए इस कविता का श्रवन करें ध्यान से कविता सुनिए मा कह एक कहानी मा कह एक कहानी मा कह एक कहानी मा कह एक कहानी बेटा समझे लिया क्या तुने मुझे को अपनी नानी कहती है मुझे से यह चेती तू मेरी नानी की बेटी कह मा कह लेटी हे लेटी राजा था या रानी मा कह एक कहानी तू है थी मान धन मेरे सुन उपवन में बड़े सवेरे सात ब्रवन करते थे तेरे जहां सुर्विमन मानी जहां सुर्विमन मानी हामा यही कहानी वर्ण वर्ण के फूल थिले थे जर्मल करहिं बिंदु जिले थे हलके जोके थिले मिले थे लहराता था पानी हाँ हाँ यही कहानी गौत थे खग कल कल स्वर से सहसाए एक हलस उपर से गिरा बेदद होकर खग शरं से हुई पक्ष के हानी हुई पक्ष के हानी करुणा भरे कहानी जोक उन्हों ने उसे उठाया नया जन्मता उसने पाया इतने में आखे तक आया लक्ष से दिका मानी लक्ष से दिका मानी कोमल कठिन कहानी मांगा उसने आहत पक्षी तेरे ताथ किन्तू थे रक्षी तब उसने जो था खंग भक्षी हठ करने के ठानी हठ करने के ठानी अब बढ़ चले कहानी हुआ विवाद सदय निरदय में अभय आग रही थे स्व विशय में गई बात तब न्यायालय में सुनी सभी ने जानी सुनी सभी ने जानी व्यापक हुई कहानी राहुल तू ने ये कर इसका न्याय पक्ष लेता है किसका कह दे निर्भय जय हो जिसका सुननू तेरी बानी माँ मेरी क्या बानी मैं सुन रहा कहानी कोई नीरप राध को मारे तो क्यों दुसरें उसे उबारे रक्षक पर भक्षक को बारे न्याय दया का दानी तूने सुनी कहानी तूने सुनी कहानी तूने सुनी कहानी तूने सुने प्रोमें reality मैं येज़न कोष़ तूना कोसा तून